Hello friends and welcome to overtake wheels आज हम लोग बात करने वाले हैं XUV700 के base model के बारे में जो की है MX variant आज आपको बताएंगे कि क्या features मिलने वाले हैं आपको XUV700 के base variant के अंदर और इसके जो उपर के variants हैं उसके अंदर आपको क्या feature मिलने वाले हैं feature distribution की बात करेंगे और special focus आज हम लोग रखने वाले हैं अपने base variant के उपर अगर अभी तक आपने channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजेगा ऐसे interesting videos के लिए और video को like कर दीजेगा अगर video पसंद आती है तो सबसे पहले बात करते हैं इसके base variant की की इसमें आपको क्या-क्या features देखने के लिए मिल जाते हैं और कितने की पड़ती है ये एक showroom petrol diesel के अंदर पूरी जानकारी आपको एक single video के अंदर मिलने वाली है सबसे पहले कुछ features की बात करते हैं तो इसके अंदर आपको 8 inch की infotainment screen देखने को मिलेगी ये touch screen नहीं होगी normal screen होगी और इसमें आपको 4 speakers भी देखने के लिए मिल जाएंगे साथ ही इसमें आपको जो display screen मिलेगी जो basically आपकी MID होती है वो भी मिल जाएगी देखने के लिए छोटी सी और आपका जो driver का speedometer, tachometer है वो analog ही रहने वाला है इसमें आपको Android Auto का support भी दिया गया है और smart door handles मिलते हैं जो की आपके motor से control किये जाते हैं LED tail lights देखने को मिलेंगी steering mounted controls और साथ ही ORVM आपको power adjustable मिलेंगे और उनी के उपर आपको turn indicators भी देखने को मिल जाएंगे साथ ही day night IRVM के साथ आपको 17 inches के steel wheel देखने को मिलेंगे लेकिन इन में wheel cap नहीं लगी होगी अगर आप इस variant के अंदर जो steel wheels हैं इसकी जगा alloys लगवा लेते हैं और अगर कोई इसको side से या पीछे से देखता है कोई नहीं कह सकता है कि ये गाड़ी base variant है इसको सिर्फ पहचाना जा सकता है सामने से या उपर से जब इसमें आपको sunroof नहीं देखने को मिलेगी या सामने से जब आपको LED DRL देखने के लिए नहीं मिलेंगे इस MX variant के petrol model की जो pricing है वो 11,99,99 लाक और petrol के बाद डीजल की बात करें ये diesel engine आपका 2.2 liter ना होके ये आपको normal diesel engine 1.5 liter का मिलता है जो मराजों में आता है इस बात का ध्यान रखिएगा अब बढ़ते हैं next variant की तरफ जो की है XUV700 का AX3 variant जिसको आप कह सकते हैं second base model इसकी अभी तक सिर्फ petrol की ही prices reveal की गई है जो हम लोग अभी बात करेंगे आगे पहले features की कुछ बात कर लेते हैं तो जो 17 inches के steel wheel हैं इसमें आपको wheel cap देखने के लिए मिल जाएगी यहाँ पे साथ ही 10.25 inches की यहाँ पे आपको touch screen देखने को मिल जाएगी infotainment की और driver के तरफ भी जो display है वो आपका touch pad जैसा display हो जाता है जो पहले analog meter था वो digital meter बन जाता है इसमें आपको Alexa का support भी दिया जाएगा Apple CarPlay, Android Auto के साथ 60 connected app feature भी मिलेंगे आपको Adrenox connected नाम के एक feature के अंदर और इसी के साथ 6 speakers देखने के लिए मिल जाते हैं और LED DRL fog lamp के साथ देखने को मिलेंगे आपको इसके अंदर प्राइस की बात करें 13.99 lakh है शोरूम है इसकी pricing आपका base model से पेट्रोल का ये वाला model approximately आपका वो लगबग आपको पढ़ता है 11.99 और ये पढ़ता है 13.99 आपको यहां पे 2 lakh का difference देखने के लिए मिल जाता है उस हसाब से जो इसमें आपको features मिलते हैं price factor जिस पे इसको launch किया जा रहा है वो काफी बहतरीन है इसको भी आप एक तरह से value for money जरूर समझ के चल सकते हैं अभी तक इसके diesel variant की price reveal नहीं की गई है लेकिन premiumness मिल जाती है AX5 अब आते हैं इसके ओपर जो की है आपका second top model इसके अंदर सारी वो चीज़ें देखने को मिलेंगी जो आपको एक luxurious car के अंदर चाहिए जैसे 17 inches के diamond cut alloy wheel LED clear headlights मिल जाती है turn indicators आपको sequential मिल जाते हैं साथ ही cornering lamps भी देखने को मिल जाते हैं mainness में जो है वो आपका sunroof है जो काफी बड़ी है देखने के लिए और इसके भी अगर आप prices की बात करेंगे so prices का है 14.99 लाग तो जो एक लाक रुपे एक्स्टा भर रहे हैं ये उत्ता value for money लगता है क्योंकि आपको एक sunroof मिल जाती है आपका automatic climate control मिल जाता है उसी के साथ push start stop button keyless entry मिल जाती है cornering lamp turn indicator LED ये सारी चीज़ें value for money justification create कर देती हैं and 14.99 लाग is the एक showroom petrol variant price again डीजल इसका जो होगा वो तेड़ लाग महंगा समझके चलिए एक showroom के अंदर अब आते हैं XUV700 के AX7 variant के अंदर जो की है the top model variant अभी तक इसकी ना petrol के prices को बताया गया है ना ही diesel के prices को बताया गया है बात करते है इसके features की तो इसमें आपको ADAS मलता है जो की है advanced driver assistance system और इस वज़े से गाड़ी अपने आपको खोदी कंट्रोल कर सकती है ब्रेक लगा सकती है खुद को जो लाइन होती है उस लाइन में स्टिक रख सकती है अपने आप स्टेरिंग इसका मुडता है so autonomous driving level 4 की आप इसको कह सकते हो then इसके अंदर आपको smart clean air zone जो भी purifier बगेर हैं यह सारी चीज देखने को मिलती है seats इसमें leather हो जाती है white color की है थोड़ा जल्दी गंदी हो सकती है लेकिन गीले कपड़े से अगर आप इसको पोचेंगे that will be perfectly fine over there इसमें 6-way seat adjust मिल जाती है memory function के साथ power adjustable seats है यहाँ पर सोचने की बात है कि यह है और साथ ही इसमें आपको कुछ छोटे tweaks and features मिल जाते हैं जैसे की leather wrap मिल जाता है gear के उपर आपके steering के उपर साथ ही इसमें आपको driver के भी drowsiness alerts मिल जाते हैं जो कि ADAS का ही एक feature है और जैसे मैंने बताया अभी आपको memory seats मिल जाती है और curtain airbags भी जो आपको मिल जाते है वो third row तक जाते है safety aspect के थूँ अगर आप इस AX7 को देखते हैं this is the best out there in the market अब बात करते हैं price की तो इसके prices अभी तक reveal नहीं किये गए है और उमीद की जा रही है कि बहुत ही जल्द इसके भी prices reveal कर दिये जाएंगे यह है वो variants जो XUV700 के अंदर आने वाले है और base variant की main थी यह video base variant के अंदर मुझे जो चीज़े बतानी थी वह मैंने आपको बता दी है base variant के अंदर कुछ चीज़ें और कि आखिर base variant इसका किनों खरीदना चाहिए किनको नहीं खरीदना चाहिए किस price factor पे आपको base variant consider करना से यह या नहीं अगर आपका price approximately 12 lakh से 13 lakh 14 lakh तक है और आप सोच रहे हैं क्रेटा पे जाने की सल्टास पे जाने की उस price point पे आपके लिए 5 seater XUV700 is best option और अगर आप अर्टिगा वगेरा पे जा रहे हैं and you need a 7 seater वहाँ पे आपके लिए base model XUV700 का is one of the best options और उसी में अगर आप 1.5 liter डीजल पे जाते हैं आपको performance तो उत्ती must वाली नहीं मिलने वाली है बहुत अच्छी तो नहीं मिलेगी out of the box वाला आपको कोई feel नहीं मिलेगा वहाँ पे performance में लेकिन जो mileage वहाँ पे आपको मिलेगी that will be out of the box क्योंकि क्रेटा सल्टाउस में भी आपको वैसा ही engine मिलता है 1500cc so power का कोई भी आपको factor differentiating नहीं लगेगा किसी भी गाड़ी में surplus mileage की बात करें so आदा है किलोमीटर XUV700 में शायद आपको mileage कम मिले because it's a heavy vehicle बड़ी गाड़ी है 7-seater है तो अगर आपको 5-seater में चाहिए then also XUV700 base variant is best for you और अगर आपको 7-seater में चाहिए so you can opt for 7-seater variant जिसके थोड़ी 20-30,000 cost approximately higher end पे रहने वाली है क्योंकि उसमें 2 पीछे की seats additional लगने वाली है so I hope कि अगर आपको समझ में आ रहे होंगे अपकी कौनसा variant आपके लिए best है कौनसा नहीं है AX3 और AX5 पे आपको तभी जाना चाहिए अगर आपको जो price factor है यह कुछ budget आपका जो है यह harrier और आपकी hectare हो गई इन पर जा रहा है अगर आपका budget तब आपको जाना चाहिए AX3 AX5 के ऊपर इसके फिलाल इस वीडियो में इतना ही रखते है वीडियो पसंद आने पर like, share, subscribe, comment जो भी आपको अच्छा लगता है आपके मन को जो भाई वो करिए इस वीडियो में इतना ही रखते है till then signing off अगर आपको कोई भी question queries है किसी भी चीज़ को ले के अगर आपको नहीं समझ आया है कुछ भी you can comment down below उसका answer आपको देने की कुशिश करेंगे हम लोग comment के थूँ और अगर आपको फिर भी कोई personal query है you can connect with us on Instagram जहां पर आपको सारे के सारे answers दिये जाएंगे बिना किसी कॉस्ट के we are not a consultant we are just a car enthusiast so thanks for watching the video signing off